So hello friends, welcome back to our channel women of essence. और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इस कटर को। जी हाँ, ये कटर जो कि काम आने वाला है इस पूरी की पूरी शॉपिंग को ओपन करने के लिए। और आप समझ ही गए होंगे कि आज मैं अपनी Amazon Finds को आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। और डेफिनेटली मेरी ये परचेज जो मैंने अपनी ज़रूरत के हिसाब से की है आपके लिए कहीं ना कहीं हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ अपना ये वाला आइटम। तो फ्रेंड्स, मैंने मकरेमे का ये एक डेकोरेटिव पीस ऑर्डर किया था और काफ़ी अच्छा सा लग रहा है। ये दो के सेट में है और किसी भी डार्क कलर की वॉल पर आप इसे लगा सकते हैं। काफ़ी सुंदर सा ये लग रहा है और जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था ऑलमोस्ट वैसा ही है ये। तो चलिए अगले आइटम की तरफ हम बढ़ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने ऑर्डर किए थे कुछ इस तरह के स्क्रब। काफ़ी अलग से ये स्क्रब मुझे लग रहे थे तो मैंने सोचा इसको ऑर्डर किया जाए और देखते हैं कि हमारे जो स्कॉच ब्राइट के स्क्रब्स मैं यूज़ करती हूँ उनसे ये कैसे डिफरेंट हैं और उनसे बेटर हैं या उनसे कम अच्छे हैं। तो फ्रेंड्स, ये है ये स्क्रब, इसको हैंग करने के लिए यहाँ पर दिया गया है। एक साइड में सॉफ्ट स्क्रब है और इस तरफ थोड़ा सा हार्ड स्क्रब है। I hope कि ये अच्छा काम करेगा, देखने में काफ़ी सही लग रहा है। और अगली चीज़ जो मैंने ऑर्डर की है वो है ये रनर। आ, ये एक रनर है जिसे मैंने ऑर्डर किया है। बेड के साइड में या फिर उसके फ्रंट में डालने के लिए कुछ इस तरह के रनर्स काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। बेड की हाइजीन को मेंटेन करने के लिए काफ़ी सही होते हैं। तो इसमें एक साइड में एंटी स्किड मटेरियल लगा हुआ है जिसकी वजह से ये अपनी जगह पर फिक्स रहेगा और बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं होगा, इधर उधर भागेगा नहीं। और अगली चीज़ जो मैंने ऑर्डर की है वो भी एक रनर है और ये Jute Runner है, नेचुरल फैब्रिक का बना हुआ है। तो ये तो काफ़ी अच्छा है, ख़ुद में ये काफ़ी ज़्यादा मोटा है तो I think कि ये बहुत ज़्यादा स्किड नहीं होगा। इसको भी मैं फ़र्श पर डालकर आपके साथ शेयर करूँगी। और नेक्स्ट चीज़ जो आप काफ़ी बड़ा सा पैकेट देख रहे हैं और ये आपको देखने में भी लग रहा है और वास्तव में है भी, एक ये बड़ा टाइप का कुशन है। मेरे पास छोटे कुशन्स थे पर कोई भी बड़ा कुशन नहीं था तो मैंने इसको ऑर्डर किया है। चलिए इसे ओपन करके देखते हैं। तो फ्रेंड्स, ये साइज़ है इन कुशन्स का, काफ़ी बड़े बड़े से कुशन्स हैं। और आपको मैं बता दूं कि ये जो शॉपिंग है ये मेरी डेडिकेटेड शॉपिंग है अगले वीडियो के लिए, क्योंकि अगला वीडियो जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं वो है ड्राइंग रूम का मेकओवर। और इस ड्राइंग रूम के मेकओवर में मैं बनाने वाली हूँ एक फ्लोर सिटिंग एरिया और वहाँ पर यूज़ होंगे ये बड़े वाले कुशन्स। तो अगला वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो अभी से आप अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है आपने तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अगला वीडियो आपसे मिस ना हो पाए।
और अगली चीज़ जो मैंने ऑर्डर की है वो इन कुशन्स का कवर है। अब कुशन आ गए हैं तो कवर की ज़रूरत तो थी ही, तो काफ़ी अच्छा सा इसमें फ्लावर बना हुआ है।
तो चलिए अब हम देख लेते हैं अपने अगले और लास्ट प्रोडक्ट को। और ये मैंने ऑर्डर किया है सिलिकॉन के Chair Leg Cover, और इनकी वजह से हम चेयर से आने वाली जो खिसकाने से आती है आवाज़ उससे बच सकते हैं। साथ-साथ उसकी वजह से जो फ्लोर पर स्क्रैचेस पड़ने का डर होता है उससे भी बचा जा सकता है।
तो फ्रेंड्स ये थे मेरे सारे प्रोडक्ट्स और इनको मैं अभी आपके साथ यूज़ करके भी बताऊंगी जिन जिन चीज़ों को मैं यूज़ कर पाऊंगी। और इसके अलावा अगर इनमें से कोई भी प्रोडक्ट आपके लिए यूज़फुल लग रहा है तो इन सभी के लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, वहाँ से आप इन्हें परचेज़ कर सकते हैं और विजिट कर सकते हैं।
तो सबसे पहले मैं रिव्यू दे देती हूँ अपने इस स्क्रब का जो एकदम ही अलग सा लग रहा है, और इसको मैंने यूज़ किया अपने वॉश बेसिन को साफ करने के लिए और एक बार के यूज़ में ही इसकी हालत ख़राब हो चुकी है। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें जो नेट लगा हुआ है दोनों स्क्रब्स को एक साथ जोड़ने के लिए वो काफ़ी ढीला सा लग रहा है और मुझे नहीं लगता कि ये एक दो बार के बाद कुछ खास काम कर पाएगा, तो इसे मैं बिल्कुल लेने के लिए आपके लिए रिकमेंड नहीं करूँगी। और इसके बाद देख लेते हैं अपने Cushion Covers को। Cushion Covers की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, एकदम प्योर कॉटन तो ये नहीं है, पर हाँ जो भी मटेरियल है मिक्स है और इसकी जो स्टिचिंग वगैरह है वो भी काफ़ी सही है। और अब देख लेते हैं अपने रनर को, और ये Jute Runner जो है वो मुझे दोनों रनर्स में से काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है क्योंकि ये नेचुरल फैब्रिक का बना हुआ है, इस वजह से ये काफ़ी सेफ भी है। इसके अलावा इसमें थिकनेस अच्छी है तो ये अपनी जगह पर बना रहता है। तो फ्रेंड्स Chair Leg Covers की बात करें तो इन्हें मैंने मंगाया था अपने मेटल वाले बेड्स के लेग में लगाने के लिए, पर अगर आप इन्हें स्क्वायर शेप वाले लेग्स में कभी भी ट्राई करेंगे तो ये बिल्कुल भी अप्रोप्रिएट नहीं है।
तो ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा और अगला वीडियो ज़रूर देखिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ एक और इन्फॉर्मेटिव और यूज़फुल आइडिया के साथ अपने नेक्स्ट वीडियो में।